दोस्तों, आपको बताया कि भाई उत्तर प्रदेश में यूपी पुलिस भर्ती के लिए नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया। साठ हज़ार दो सौ चवालीस पदों पर यह भर्ती हो रही है। पूरा वीडियो मैंने आपको बनाया, पूरा नोटिफिकेशन समझाया। अब मेरे पास ए, मेरे साथ जो है होमगार्ड जवान काफ़ी जुड़े हुए हैं, तो मेरे पास एक कमेंट आ रहा है कि सर क्या होमगार्ड की एज रिलैक्सेशन जो तीन साल होता था वो ख़त्म कर दिया, क्योंकि नोटिफिकेशन में थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट कर दिया उन्होंने, ठीक है। तो हम लोग इस वीडियो में इसी पर बात करेंगे कि भाई होमगार्ड को यूपी पुलिस और PAC में जो पाँच प्रतिशत आरक्षण मिलता है वो किस बेस पर मिलता है, ये आरक्षण होता क्या है, कितनी उम्र में छूट मिलती है, क्या एलिजिबिलिटी है, कौन लोग इसमें आरक्षण के लायक बनते हैं, पूरा डिटेल से हम लोग आप इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो अगर आप भी एक होमगार्ड जवान हैं और आगे भविष्य में तैयारी कर रहे हैं कि भाई हम यूपी पुलिस में जाएंगे या फिर PAC में तैयारी करेंगे, PAC में फॉर्म डालेंगे, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप नहीं भी हैं होमगार्ड जवान तो भी कोई बात नहीं, आप होमगार्ड की भर्ती में भर्ती होकर उसके बाद पुलिस और PAC में पाँच प्रतिशत का आरक्षण पा सकते हैं। तो ये कैसे मिलता है, क्या है इसका क्राइटेरिया, पूरा आपको इस वीडियो में बारीकी से समझाऊंगा। जो इस बार नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है यूपी पुलिस का, उसका कंफ्यूजन भी आपका दूर कर दूंगा, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर करना। चैनल पर नए हैं और चाहते हैं कि भाई इसी तरह की यूजफुल अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकॉन को दबाकर ऑल पर सेट कर लेना, ताकि इस तरह की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। और नीचे कमेंट बॉक्स में आके जरूर लिखिएगा UP होमगार्ड भर्ती या फिर यूपी पुलिस भर्ती या फिर यूपी PAC भर्ती, जो भी आपकी भर्ती हो वो लिखिएगा, जिन भर्तियों के लिए आप तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, तो लिखिएगा, जिससे कि आगे मुझे इस तरह की अपडेट देने में मदद मिलेगी। चलिए दोस्तों, मैं अब आपको बारीकी से समझाता हूं। देखिए, इस चीज को समझने के लिए सबसे पहले होमगार्ड नियमावली की तरफ चलना पड़ेगा, ठीक है। होमगार्ड की अपनी एक नियमावली है और नियमावली का पेज नंबर जो है अड़तीस मैं आपको दिखा देता हूं, ठीक है। तो पेज नंबर अड़तीस हम लोग देख लेते हैं और पेज नंबर अड़तीस पर मैं फुल स्क्रीन पर दिखा देता हूं। यहां पर लिखा हुआ है सत्ताईस नंबर पे आरक्षण, ठीक है। इसमें आरक्षण वाले कॉलम में दूसरा वाला ऑप्शन है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, दूसरा वाला ऑप्शन है। उसमें इन्होंने लिख रखा है कि भाई शासनादेश संख्या एक दे रखी है, दिनांक है पच्चीस एक उन्नीस सौ पिचानवे के अनुसार पुलिस एवं PAC में कांस्टेबल के पांच प्रतिशत पदों पर सीधी भर्ती में आरक्षण की अनुमन्यता, ठीक है। तो होमगार्ड्स को नियमावली के अनुसार चाहे पुलिस की भर्ती आए या फिर PAC की भर्ती आए, उसमें पांच प्रतिशत आरक्षण मिलता है। ये शासनादेश उन्नीस सौ पिचानवे का है।
उसका हवाला दिया हुआ है, ठीक है। अब आपके समझ में ये बात आ गई होगी भाई किस चीज का हवाला देकर ये पांच प्रतिशत आरक्षण मिलता है। उन्नीस सौ पचानवे वाला अगर मुझे आदेश मिलेगा तो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, ठीक है। लेकिन इस आदेश में है क्या, उसको समझने के लिए पहले मैं आपको इस बार का यानी कि 2023 का यूपी पुलिस का जो है वो दिखा देता हूं नोटिफिकेशन। और एक पेज मैं आपको दिखाता हूं जहां पर लिखा हुआ है क्षैतिज आरक्षण, ठीक है। यहां पर क्षैतिज आरक्षण में जब आप आएंगे तो यहां पर तीसरे वाले ऑप्शन में लिखा हुआ है होमगार्ड केवल पुरुष को मिलता है, ठीक है। ये केवल पुरुष को मिलता है, पुरुष होमगार्ड जो होते हैं उनको मिलता है। और यहां पर इन्होंने लिख दिया प्रतिशत जीरो पांच, यानी कि पांच प्रतिशत आरक्षण जो है होमगार्ड को मिलता है। शासनादेश, वही शासनादेश का हवाला दिया गया जो होमगार्ड नियमावली में दिया गया था, लेकिन अधिकतम आयु सीमा में डैश लगा दिया, डैश लगा हुआ है, ठीक है। अब यहीं पर कंफ्यूजन क्रिएट हो गया है कि भाई ये डैश का मतलब क्या है, क्या वाकई में होमगार्ड को तीन वर्ष की छूट नहीं मिलेगी? यार ये ऐसा नहीं है, ठीक है। जो नियमावली में लिख गया, शासनादेश में लिख गया कि भाई तीन वर्ष की आयु जो है वो उसकी आपको छूट मिलेगी, तो फिर मिलेगी, चाहे वो उसमें लिखे ना लिखे। उन्होंने एक ही कॉलम में लिख दिया कि भाई इस शासनादेश के अनुसार, यानी कि उस शासनादेश में जो जो बातें दी गई हैं वो आप पर लागू होंगी। यही कंफ्यूजन क्रिएट हुआ था इसमें, ठीक है। अच्छा, ये मिलता कैसे है, क्या है इसका, क्या रूल है, क्या है, उसके लिए हम क्या करते हैं, जो भर्ती 2018 में हुई थी यूपी पुलिस की, उसका एक पेज मैं आपको शेयर करता हूं, स्क्रीन पर दिख रहा होगा, ठीक है। 5.7 लिखा हुआ है होमगार्ड्स, क्या होमगार्ड्स, ठीक है। देखिए क्या लिखा है, होमगार्ड्स को पांच प्रतिशत का आरक्षण, क्षैतिज आरक्षण, ठीक है, क्षैतिज आरक्षण का लाभ उसी दशा में प्राप्त होगा जब वे इस भर्ती हेतु अन्यथा आ रहे होंगे, यानी कि वो सभी अर्हता पूरी करते होंगे तभी मिलेगा क्षैतिज आरक्षण का लाभ, ठीक है। इसके अलावा न्यूनतम आयु 18 वर्ष व अधिकतम आयु 25 वर्ष होगी, ठीक है। न्यूनतम 18, जनरल की क्या 22, तीन साल छूट मिल गई, कितना हो गया 25 हो गया, ठीक है। हो तथा आवेदन की अंतिम तिथि को उन्होंने होमगार्ड में कम से कम तीन वर्ष की सेवा पूरी की हो। अंतिम जो तारीख होगी जनवरी में है अंतिम तारीख, ठीक है, 27 दिसंबर से शुरू हो रहा है यहां पर आपका एप्लीकेशन, जनवरी तक आप फॉर्म भरेंगे, जो आखिरी तारीख होगी फॉर्म भरने की, उस तारीख तक आपने होमगार्ड विभाग में तीन वर्ष सेवा दी हो, ठीक है, तीन वर्ष आपने पूरे कर लिए हो सेवा के, तब आपको ये पांच प्रतिशत आरक्षण मिलेगा, ठीक है। अब इसका प्रूफ कहां से लाएंगे? प्रूफ आपके देंगे जिला कमांडेंट, ठीक है, आपके जो जिले में कमांडेंट साहब होते हैं, जिला कमांडेंट, वो आपका ये प्रूफ देंगे कि हाँ भाई हमारे इस जवान को सेवा देते हुए विभाग में तीन वर्ष हो गए हैं पूरे, और बहुत बढ़िया चरित्र रहा है, कोई दिक्कत नहीं हुई है, ठीक है, तीन वर्ष इसने सेवा दे दी है, इसको वेरीफाई किया जाता है और जैसे ही वो प्रमाण पत्र आपको मिलेगा आप उत्तर प्रदेश पुलिस में पांच प्रतिशत आरक्षण के मान्य हो जाएंगे। इसके अलावा उत्तर प्रदेश में PAC भर्ती जब आएगी, दस हजार भर्ती आने वाली है PAC की भी, उसमें भी आपको पांच प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण मिलेगा। क्या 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 फायदा होगा? एक तो आपको अट्ठारह से सीधे पच्चीस साल तक आप अप्लाई कर पाएंगे, तीन साल की छूट मिलेगी, ठीक है, और पांच प्रतिशत आरक्षण मिलेगा, यानी कि पांच प्रतिशत जो आपके पद हैं वो आपके लिए रिजर्व रहेंगे। अगर होमगार्ड नहीं मिल पाते हैं तो फिर दूसरे कैंडिडेट से वो पद भरे जाएंगे, ठीक है। उम्मीद करता हूं आपके समझ में आ गया होगा, लेकिन उसके बाद भी आपके दिमाग में कोई कंफ्यूजन चल रहा है। देखिए यहां पर जो नोटिफिकेशन है यूपी पुलिस का, उसमें डैश लगा हुआ है, यानी कि ऊपर जो साल लिखी है वही नीचे लिखी है। बस इस चीज को समझ लीजिए, इसमें कंफ्यूजन अपना क्रिएट मत कीजिए। बहुत मैंने दो तीन दिन लगा लिए इस चीज को देखने में, पूरा सभी नोटिफिकेशन इकट्ठे किए, सभी होमगार्ड की नियमावली मैंने इकट्ठी की, उसके बाद उसको पढ़ा, मेहनत लगी, उसके बाद इस डिसीजन पर पहुंचे, ये पूरा मैंने निकाला, उसके बाद आपको ये जानकारी दे रहा हूं। जानकारी इकट्ठी करने में बहुत मेहनत लगती है, लेकिन आप लोग मेहनत को समझते ही नहीं, वीडियो को लाइक करना भूल जाते हैं। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ठीक है, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, व्हाट्सएप, फेसबुक, टेलीग्राम सभी जगह शेयर कीजिएगा। कोई कंफ्यूजन दिमाग में अभी भी रह गया हो तो सीधे इंस्टाग्राम अकाउंट पर आइए, मेरे डायरेक्ट मैसेज कीजिए, वहां पर मैं एक्टिव रहता हूं और आपके हर सवाल का जवाब आपको वहां दूंगा, आपके कंफ्यूजन को दूर करूंगा, ठीक है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करके शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकॉन को दबाकर ऑल पर सेट कर लें, ताकि इस तरह की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। चले दोस्तों, चलता हूं, अपना ख्याल रखिए, परिवार का ख्याल रखिए, फिर मुलाकात होगी। Thank you.